दोस्तो यदि आप चाहतो ड्रीम 11 में सही तरीका से टीम बनाना तो आप यह वीडियो को पूरा देखो मैं आपके साथ पूरी जनकारी सेर करने हुआ कि आप ड्रीम 11 में नमबर एक रेंग कैसे ला सकते हो दोस्तो यहाँ पर आप सही तरीका से ड्रीम 11 में टीम नहीं बनाते जिसके करण आप पैसा को विन नहीं कर पाते हैं यहां पर देख लो इन्होंने ड्रीम 11 में किस परकार से टीम बनाया हैं और इन्होंने एक नमर रेंक लाकर करके आप देख सकते हो इहां पर से 25 लाक रुपिया विन कर दिये हैं और इन्होंने दो नमर रेंक लाया है जिनको यहां पर से आप देख सकते हो पांस लाक रूपिया बीन हो चुका तो सबसे पहले मैं यहां पर बिनिंग जोन पर चले जाता हूं और मैंने यहां पर जो एक मेंच खेला हो जिसमें यहां पर आप देख सकते हो एक नमर रेंग का प्राज जो रखा गया हुआ 25 लाक रखा गया और दूर नमर रेंग का यहां पर से 50 लाक रूपिया रखा गया लेकिन आप लोग लगाते होंगे लेकिन आप ड्रीम 11 से पैसा को जीत नहीं पाते हो यदि आप भी चातों ड्रीम 11 से पैसा जीतना और नमर एक रेंग लाना तो आप यह वीडियो को पूरा मैं आपको बता दूँगा कि आप ड्रीम 11 में सही तरीका से टीम कैसे बना सकते हो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो हड़े को यहाँ पर उम्मिद रखता है कि भाई मैं यहाँ पर एक नमबर रेंक लाऊं लेकिन सभी लोग नहीं ला पते हो कोई एक ही लोग लाते है एक नम उम्मिद दिलाता हूँ कि आप टीम यहाँ देख लोगे तो आप परफेक्टर तारीका से बना सकते हो तो सिर्फ आपको यह वीडियो को पूरा देखना है चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको जनकारी देता हूँ कि आप ड्रीम 11 में सही तरीका से ट लाएं यहाँ पर से एक लाइक कर देना है क्यों कि आपका लाइक और मेरा सबस्क्राइबर से काफी ज़्यादा होसला भरता तो फाइनली दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है आपको अपने फोन में डिरीम 11 अपलीकेशन को ओपन करेगो ता आपके सामने कुछ इस त कर देनी हैं इस पर किलिक करने के बाद आप लोग किया करते हैं यहां पर से यह भी कर लेता हूँ आप लोग सही परिकार से विकेट कीपर को नहीं चुन पाते हो और नहीं बेस्टमेन को चुन पाते हो और नहीं और और बॉलर सेक्षन से तो ऐसे में यहाँ पर आप पैसा को विन नहीं कर पाते होंगे तो मैं आज की इस विडियो में आपको यहीं बताने जा रहा हूँ कि आपmile कीअथ विकेट कीपर वेस्ट में और और रॉलरांडर सेकशन से आप सही परकार से टीम को कैसे चुन सकते हो तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहां पर विकेट कीपर बोल रहा है यहाँ पर आपको सलेक्ट करने के लिए और आपको दिखाए देता हुगा यहाँ पर छोटा सा अक्षन में आपको बोला विकेट की पर जो सलेक्ट करना एक या आप अधिक्तम चार कर सकते हो तो चलिए मैं यहाँ पर बता देता हुआ कि आपको परफेक्ट विकेट की पर कि और निकोलेस पुरन की बात करें तो उन्हेंने ज्यादा नहीं 23 पॉइंट दिया है उसके बाद आरो देख सकते हैं यहां पर से एक यह विकेट की इपर हो गए तो इनका नाम जो अभी थोड़ा बुलने में दिक्कत हो रहा हो इनका नाम हसन नूरल हसन तो चलिए मैं इनका तो पॉइंट टेबल देख लेता हूं इनका पॉइंट टेबल जो उना सॉरी गया संचन्ट यहां पर नवासी है तो आपको यहे विकेट कीपर को एक इनको ही बेस्टमेन के ऑप्सन पर किलिक करते होंगे तो आपके सामने सारा बेस्टमेन नजर आते होंगे उसके बाद आपको क्या करना बेस्टमेन यहां पर आपको कितना सेलेक्ट करना यह आपके लिए काफी ज्यादा माईने रखता है तो आपको बोला है जो बेस्टमेन सेलेक्ट काफी अच्छा कासा और यह बैटिंग करने चले आते यह फ़स्ट डान यानि ओपनर ही चले आते हैं और इन्होंने काफी तबातोर में बल्ले बाजी करके चले जाता है और दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है आपको यहां पर देख लेना कि कौन खिलारी कितना नमर प अपर से की बनलियुस को ले ले लेका हो उसके बाद मैं यहां पर से मौंध्य lider को ले लेता हूं उसके बाद में एक क्रिस इसके बाद लिटन रास तो दोब दोस्तों यहां पर से देख सकते हो मैंने टॉप औदर से चारी कि लिए आँ और आपको भी चार ही लेना ज्यादा मत अप लेना नहीं तो आप डende तम आप चार कर सकते हो उसके बाद मैं यहाँ पर सकीबल हसन की बात करें तो उन्हें नों डिरीम 11 के अंदर 496 पॉइंट दे चुके हो और यह हमको लग रहा है कि सबसे ज़्यादा पॉइंट इन्हों नहीं अभी तक के टीटुएंटी वर्लकब में दिये हैं तो चलिए मैं यहाँ पर से एक साकीबल हसन को सेलेक्ट कर लेता हूँ उसके बाद आपको क्या करना है आपको नीचे चलिए आना है उसके बाद मैं यहाँ पर से एक इनको सेलेक्ट कर देता हूँ इनका पॉइंट टेबल आप देख सकते हैं और इनको लोग सेलेक्ट किये हुआ से 37% करी तो चलिए मैं यहां पर से बॉलर सेक्षन से सेलेक्ट कर लेता हूँ जैसी देख लो यहां पर इन्होंने कितना पॉइंट दिये हैं तो आप देख सकते हो दूसरा सोलर ड्रीम 11 के अंदर बॉलर सेक्षन से इन्होंने दिये तो चलिए मैं यहां पर से इनको सेलेक्ट कर लेत क्योंकि मेरे टीम में क्रेडिट काफी ज़्यादा है तो चली में यहां पर से इनको एक लिलेता हूं उसके बाद आपको क्या करना है all under section पर चले आना और दोस्तों आपको all under जो लेना वह तीन लेना है तो दोस्तों मैंने यहां पर से आपको बताना बुल गया था कि all under आपक कर दिया हूं उसके बाद आप लोग क्या करते हूंगे कंटीनिव के अप्टन पर किलिक कर देते हूंगे तो दोस्तों आपके लिए कैप्टन और वहास कैप्टन काफी ज्यादा मायने रखता तो यहां पर से आप लोग बहुत सारा गलती कर देते हो जिसके कारण आप से कोई कैप्टन यदि एक विकेट लेते हैं तो 50 पॉइंट मिल जाता है और आपका कैप्टन है तो उसका 50 पॉइंट मिल जाता है तो चलिए मैं यहां पर से क्या करना और अंडर से कैप्टन बनाना है होता है किया आप अंडर सेक्षन से जब कैप्टन बनाते हैं तो इनको आपको भाइस कैप्टन कैसे बनाना यह को देख लेते हैं तो दोस्तों यहां पर आप एक ट्रिक लगा लेना मैंने इनको बनाया बंगला देश की तरफ से खेल ले हैं उसके बाद आपको वाइस केप्टन जो बनाना है वह एक विफैक्षी टीम से बना लेना जैसे देखलो आज का मैच जो होने जाड़ा है वह बंगला देश तो चलिए मैं इसे इवं लूइस को ले लेता हुँ उसके बाद आपको क्या करना सेव टीम पर किलिक कर देना है तो दोस्तों यहां पर से मेरा एक टीम पर जाता हूँ तो दूस्तों यहांपर से देख सकते हूं मैंने जो फिर से गया कई दिरने किया हूँ तो दोस्तों यहाँ पर से देख सकते हो मैंने जो विकेट कीपर सेलेक्ट किया हूँ एक किया हूँ वेस्टमेन मैंने चार सेलेक्ट किया हूँ उसके बाद और अल अंडर सेक्षन से तीन सेलेक्ट किया हूँ उसके बाद बॉलर सेक्षन से मैंने यहाँ पर से तीन ही सेलेक् कर देना और दोस्तों आपको क्या करना है एक लाइक कर देना क्यूंकि आपका एक लाइक से मेरा काफी ज्यादा होसला बाद